फिल्मों में इंटिमेट सीन्स का राज। फिल्मी पर्दे पर जो कुछ आप देखते हैं वह हकीकत में क्या होता है, क्या जानना नहीं चाहेंगे। आज की फिल्मों या वेब सीरीज में किसिंग सीन या इंटिमेट सीन्स का होना कोई बड़ी बात नहीं है। सभी स्टार्स प्यार को दर्शाने के लिए किसिंग सीन को नॉर्मल मानते हैं और इसे करने में वे हिचकिचाते नहीं क्योंकि उन्हें लगता है कि इस दृश्य के न होने पर फिल्म की कहानी अधूरी लगेगी। एक इंटरव्यू में अभिनेत्री कल्कि कोचलिन ने कहा है कि जब पहली बार उन्हें एक इंटीमेट बेड सीन करने के लिए कहा गया तो उन्हें बहुत अजीब सी फीलिंग हुई थी और उस दृश्य को करने के लिए उन्होंने कुछ समय मांगा और बाद में किया। लेकिन उनकी शर्त ये रही कि निर्देशक को एक बार में दृश्य को शूट करना है, वह रीटेक नहीं देगी। दर्शक इन दृश्यों को पैसा वसूल मानते आए हैं। आज लगभग हर फिल्म में किसिंग सीन तो देखते ही होंगे और जब फिल्म इमरान हाशमी की हो तो इसमें बिना किस के फिल्म पूरी ही नहीं होती। लेकिन सवाल यह उठता है कि फिल्म में ये सीन कैसे शूट किए जाते हैं। डायरेक्टर और क्रू मेंबर्स के सामने अभिनेत्रियां कैसे आसानी से किसिंग या बेड सीन दे देती हैं। आइए जानते हैं। डबल बॉडी का प्रयोग। ऐसे अंतरंग दृश्यों के बारे में निर्देशक पहले से ही अभिनेत्री को बता देते हैं ताकि वह भी मानसिक रूप से तैयार रहे। अगर कोई एक्ट्रेस इसे करने से मना करती है तो डबल बॉडी का प्रयोग किया जाता है, जिसकी तैयारी निर्देशक पहले से ही कर लेते हैं ताकि शूटिंग में किसी प्रकार की बाधा न हो। इसके अलावा इंटिमेट सीन्स की शूटिंग के लिए निर्देशक इंटीमेसी स्पेशलिस्टों की सेवाएं लेने और वर्कशॉप करने से लेकर शूटिंग के समय सुरक्षित शब्दों का इस्तेमाल करते हैं ताकि कलाकारों को किसी तरह की असहजता महसूस न हो। कलाकारों में अच्छी केमिस्ट्री। फिल्म निर्माता अलंकृता श्रीवास्तव और सिनेमाटोग्राफर जय ओझा ने फिल्म मेड इन हेवन की शूटिंग के दौरान कलाकारों के बीच विश्वास का भाव पैदा करने और बार बार रीटेक से बचने के बारे में विस्तार से कलाकारों से बातचीत की, उनके बीच में एक केमिस्ट्री तैयार की ताकि सीन्स को फिल्माते वक्त वे असहज न हों। मार्गरीटा विद ए स्ट्रॉ की शूटिंग से पहले निर्देशक शोनाली बोस ने तय कर लिया था कि उनके कलाकार खुद को सुरक्षित महसूस करें, इसलिए कल्कि और सयानी गुप्ता ने बोस के साथ इंटीमेसी वर्कशॉप की। जिस दिन सयानी गुप्ता को अपनी शर्ट उतारनी थी, उस समय सेट पर कुछ महिलाएं ही थीं। बोस ने भी शर्ट उतार दी और कमर पर एक तौलिया बांधा। इससे दोनों के बीच में हिचकिचाहट में कमी आई और सीन शूट करना आसान हुआ।
नहीं होता आसान। अभिनेत्री अनुप्रिया गोयनका से इंटिमेट सीन्स की सहजता के बारे में पूछने पर बताया कि कोई भी इंटिमेट सीन को शूट करना आसान नहीं होता, उसमें अंतरंगता की फीलिंग लानी पड़ती है, जिसके लिए इंटीमेसी स्पेशलिस्ट होते हैं, जो उस सीन की कोरियोग्राफी करते हैं, जिससे उस सीन को फिल्माना आसान होता है। इन सीन्स को फिल्माते वक्त अधिकतर एक छोटी टीम होती है ताकि कलाकार को असहजता महसूस न हो। केवल एक्ट्रेस ही नहीं, एक्टर भी कई बार ऐसे सीन्स करने में सहम जाते हैं। अभिनेत्री तापसी पन्नू की फिल्म हसीन दिलरुबा में तापसी, विक्रांत मेसी और हर्षवर्धन के साथ इंटिमेट सीन्स करती हुई दिखी थी, जिसमें दोनों एक्टर सहमे हुए थे कि ये दृश्य वे कैसे शूट करेंगे, लेकिन तापसी ने उन्हें बातचीत कर सहज किया और दृश्य को फिल्माया गया। रजामंदी जरूरी। हिंदी फिल्म निर्देशक अशोक मेहता कहते हैं कि फिल्म की कहानी को बताते हुए एक्ट्रेस को पहले से सीन के बारे में बताया जाता है। अगर उसने उसे करने से मना किया तो डबल बॉडी का प्रयोग होता है, जिसमें एक लेटर लिखकर अभिनेत्री और डबल बॉडी करने वाले के साइन कराए जाते हैं, ताकि बाद में एक्ट्रेस आरोप न लगाए कि उस दृश्य के बारे में उसे पता नहीं था। अगर कोई एक्ट्रेस अधिक समस्या करती है तो उस सीन को हटा भी दिया जाता है। फिल्मों से अधिक ये समस्या ओटीटी पर होती है। तकनीक का प्रयोग। तकनीक का प्रयोग भी ऐसे सीन्स के लिए किया जाता है, जिसमें डबल बॉडी के साथ उसे शूट कर उसमें अभिनेत्री का फेस लगा दिया जाता है। अशोक मेहता कहते हैं कि कई बार एक्ट्रेस पहले इंटिमेट सीन्स को शूट तो कर लेती है, लेकिन बाद में परिवार वालों या बॉयफ्रेंड के पूछने पर साफ इनकार भी कर देती है कि उसने ये सीन्स नहीं दिए हैं और निर्माता निर्देशक पर आरोप लगाती है, जिससे समस्या आती है। बड़े प्रोडक्शन हाउस को इससे अधिक फर्क नहीं पड़ता, लेकिन छोटे निर्माता निर्देशक को कोर्ट तक जाना पड़ता है, जिसका सेटलमेंट अधिक पैसे से करना पड़ता है या सीन को हटाना पड़ता है। इंडस्ट्री में आई नई या दो से तीन फिल्में कर चुकी एक्ट्रेस के साथ अधिकतर ऐसी समस्या है। कई बार कुछ इंटिमेट सीन्स की जरूरत खास कहानी के लिए होती है। मसलन फिल्म राम तेरी गंगा मैली में झरने के पानी में मंदाकिनी का नहाना और बच्चे को स्तनपान कराने वाले दृश्य की वजह से फिल्म हिट हुई, लोग उसी को देखने हॉल तक अधिक गए। तब जमाना अलग था। आज के समय में Indian film industry intimate scenes के मामले में वास्तविकता के बेहद करीब पहुंच गई है।
Made in heaven, four more shots please और सेक्रेड गेम्स आदि वेब सीरीज और जिस्म, मर्डर जैसी फिल्मों में ये देखा जा सकता है। film industry में सभी इसे खुले दिल से स्वीकार कर रहे हैं और इसे हिट भी करवा रहे हैं। इल्यूजन को करते हैं क्रिएट। आज अगर कोई अभिनेता या अभिनेत्री बोल्ड सीन्स करने से मना कर दे तो कई बार टीम के क्रू को इल्यूजन क्रिएट करना पड़ता है, यानी ब्यूटी शॉट्स से काम चलाना पड़ता है। सिनेमेटोग्राफी की कुछ ऐसी तकनीक का प्रयोग करना पड़ता है जिससे बिना कुछ हुए भी दर्शकों को लगता है कि बहुत कुछ हुआ है। ब्यूटी शॉट्स यानी हग करना, किस करना, हाथों में हाथ डालना या फिर कैमरा एंगल ऐसे रखना जिसके जरिए बॉडी पार्ट्स को कवर किया जा सके। ये सभी सिनेमेटोग्राफी तकनीक होती हैं जिसे वे रियल लुक देती हैं। बेड पर साटिन की बेड शीट्स यूज की जाती हैं और उनसे ढककर केवल इल्यूजन क्रिएट किया जाता है। लेते हैं क्रोमा शॉट्स। अगर कोई भी अभिनेता या अभिनेत्री ऐसे सीन्स करने में असहज फील करते हैं तो निर्देशक क्रोमा शॉट्स भी लेते हैं। क्रोमा यानी नीले या हरे रंग का कोई कवर जिसे बाद में गायब कर दिया जाता है। जैसे एक्टर और एक्ट्रेस को किसिंग सीन से आपत्ति है तो उनके बीच सब्जी जैसे लौकी या कहू रख दिया जाता है। ग्रीन कलर होने के कारण लौकी क्रोमा का काम करती है। दोनों लौकी को किस करते हैं और पोस्ट प्रोडक्शन के दौरान उसे गायब कर दिया जाता है। रखनी पड़ती है शारीरिक दूरी। इसके अलावा कोई भी बोल्ड या इंटिमेट सीन शूट करते वक्त इस बात का पूरा ख्याल रखा जाता है कि मेल और फीमेल के प्राइवेट पार्ट्स आपस में टच न हो और न ही कुछ अधिक रिवील हो, क्योंकि करोड़ों की लागत से बनी हर फिल्म को बनाते वक्त कलाकारों के स्टेटस को भी ध्यान में रखना जरूरी होता है। शूटिंग के समय असमंजस की स्थिति पैदा होने से बचने के लिए क्रिकेट खिलाड़ियों की तरह एक्टर के लिए लोगार्ड या कुशन या फिर एयर बैंक का इस्तेमाल किया जाता है, जो दोनों के बीच गैप रखता है। वहीं एक्ट्रेस के लिए पुशअप पैड्स, पीछे से टॉपलेस दिखाना हो तो आगे पहनने वाले सिलिकॉन पैड का यूज किया जाता है। किसी भी इंटीमेट सीन को शूट करने के लिए सबसे जरूरी अभिनेता या अभिनेत्री की आपसी एडजस्टमेंट होना जरूरी होता है। शारीरिक दूरी बनाए रखने के लिए कई बार प्रॉप का भी सहारा लेना पड़ता है, जो आर्टिस्ट की पसंद के आधार पर होता है। प्रॉप में soft pillow, skin colour dress, modesty garments आदि कुछ चीजें शामिल होती हैं।